नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज फिर से हम आपका लॉगरिथम का पार्ट सेकंड, जिसमें करने वाले आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, ठीक है, जो आपके गवर्नमेंट polytechnic entrance 2020 एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, स्क्रीन पे लिखा है आपका लॉग बेस में नाइन दो सौ सात सौ उनतीस प्लस लॉग एट बेस में पाँच सौ बारह का मान बराबर है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, इसे सॉल्व करने के लिए हमें ये जो आपका दिया है सात सौ उनतीस और पाँच सौ बारह, इसका ये किस चीज़ का स्क्वायर है या क्यूब है, तो हमें ये पता करना होगा, ठीक है। जो आपका सात सौ उनतीस है वो आपका किसका क्यूब है या स्क्वायर है, तो ये आपका देखिए सात सौ उनतीस आपका क्यूब होता है नाइन का, ठीक है। नाइन मल्टीप्लाई नाइन मल्टीप्लाई नाइन करोगे आप तो ये होता है आपका सात सौ उनतीस, ठीक है। जो ऐसे ही आपका eight equal to eight into eight into eight करोगे आप, एट का क्यूब कितना हो जाएगा आपका पाँच सौ बारह, ठीक है। पाँच सौ क्या होगा बारह, ठीक। तो ये क्या होगा आपका, ये होगा नाइन का क्यूब होता है, ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। ये नाइन का क्यूब और ये होगा आपका एट का क्यूब। तो लिख लेंगे हम, देखिए ये दिया आपको, यहाँ लिखेंगे लॉग बेस में आपका नाइन आ जाएगा, फिर आएगा आपका कितना सात सौ उनतीस को लिखते हैं नौ की पावर थ्री प्लस आपका दिया है, देखिए लॉग बेस में एट, ठीक है, बेस एट, पाँच सौ बारह किसका हो जाएगा आपका एट का क्यूब। अब हमें पता है जो ऊपर पावर होती है वो लॉग के कहाँ जाती है, आगे चले जाती है। तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं हम थ्री लॉग बेस में नौ और नौ प्लस हम फिर लिख सकते हैं आपका लॉग, ठीक है, ये थ्री तो आगे जाएगा इसके, तो ये क्या जाएगा थ्री लॉग बेस में एट एट। तो मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, जब बेस जो आपका ये लिखा है लॉग ए तो बेस इसका सेम होगा, तो ये क्या होता है आपका वन, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री इंटू वन प्लस आपका कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा थ्री इंटू वन, तो इसे जोड़ लेंगे, ये कितना हो जाएगा आपका सिक्स। तो आपकी इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आएगी आपकी ऑप्शन बी सिक्स आ जाएगी, ठीक है। तो I hope आपका क्लियर हुआ होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। अब देखिए इसमें क्या दिया है आपका, ये दिया हुआ है आपका यदि लॉग एक्स बेस में दिया है, फिर दिया आपका नाइन अपॉन सिक्सटीन और फिर दिया है इक्वल टू माइनस के वन अपॉन टू हो तो एक्स की वैल्यू फाइंड करिए, ठीक है। तो एक मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, अगर आपका ये लिखा हो लॉग ए एक्स इक्वल टू एम, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। तो जब हम इसमें से लॉग हटाएंगे तो क्या होगा आपका, जो ए होगा ये इधर चले आएगा, इसकी पावर एम हो जाएगी। तो हम क्या लिख लेंगे, ए की पावर एम, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, एक्स ऐसे रहेगा और लॉग हट जाएगा आपका, ठीक है। तो वही फॉर्मूला यहाँ लगाएंगे हम, ठीक है। अब देखिए लॉग के बेस में क्या है आपका एक्स, ठीक है, एक्स लिख लिया हमने ऐसी, ठीक है। हम लॉग हटा रहे हैं यहाँ से, जो इसके सामने है वो क्या हो जाएगी, इसकी पावर, पावर कितनी हो जाएगी, माइनस के वन बाय टू, ठीक है, इक्वल टू नाइन अपॉन सिक्सटीन ऐसे होगा, ठीक है। ये सेम ऐसी रहा था, ये फॉर्मूले से लिखा है मैंने, इस वाले फॉर्मूले से, तो फॉर्मूले आपको याद करने पड़ेंगे। फिर देखिए आपका एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है हमें, ठीक है। तो एक्स को हम क्या कर लेंगे, वन, एक्स की पावर वन माइनस के वन अपॉइंट टू का मतलब क्या होता है, वन अपॉन एक्स की पावर ये होता है ना आपका one by two equal to हो जाएगा नाइन अपॉन सिक्सटीन। तो एक्स कैसे लिख लेंगे हम, एक्स को लिख लेंगे अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी इनकी, एक्स जाएगा इस तरफ तो ये हो जाएगा आपका one by two equal to sixteen ऊपर चले आएगा और आपका क्या हो जाएगा नाइन अपॉन में आ जाएगा। तो हमें निकालनी है आपकी एक्स की वैल्यू। जब एक्स की पावर आपको दिए हाफ तो सामने जाके कैसा हो जाता है, इसकी पावर दुगनी हो जाएगी, ठीक है। जो वन बाई टू दी है तो ये हो जाएगी खाली टू, तो सिक्सटीन अपॉन नाइन की होल पावर कितनी हो जाएगी आपकी टू, ठीक है। अब सिक्सटीन का स्क्वायर कितना होता है आपका, ये आपको पता होना चाहिए, सिक्सटीन का स्क्वायर होता है आपका दो सौ छप्पन, ठीक है। तो सिक्सटीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, देखिए सॉल्व करके लिखता हूँ मैं, ये हो जाएगा आपका दो सौ छप्पन और आठ का स्क्वायर कितना होता है आपका, सॉरी नौ का स्क्वायर होता है नौ नम इक्यासी, ठीक है, नाइन नाइन द एट्टी वन। तो ये हो जाएगा आपका एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी दो सौ छप्पन अपॉन एटी वन, ठीक है। अब ऑप्शन चेक करिए, तो ऑप्शन डी देखिए आप, ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। अब यहाँ दिया है देखिए सवाल आपका, लॉग बेस में टू ए इक्वल टू दिया है फोर माइनस लॉग बेस में टू फोर। तो हमें ए की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, लॉग और लॉग वाले एक साथ लिख लेंगे हम, ठीक है। तो क्या लिख लेंगे हम, लॉग बेस में टू दिया है आपका, ये लॉग वाला इधर ले आएंगे तो ये माइनस का ये इस तरफ कैसा हो जाएगा, प्लस का, ठीक है। तो ये आपको ए दिया है, प्लस हो जाएगा आपका लॉग बेस में टू इंटू फोर। जब बेस सेम होती है तो हम क्या लिख सकते हैं इसे, इक्वल टू फोर हो जाएगा। अब देखिए इन दोनों का बेस सेम है लॉग का, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, जब ये प्लस में तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, ये फॉर्मूला होता है आपका लॉग बेस में टू फोर ए बी ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। आपका ऐसे लिख सकते हैं इक्वल टू फोर ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम हमें निकालना है आपका ए का मान, ठीक है। तो अगर लॉग हटाएंगे तो ये कहाँ जाएगा आपका, इधर, ठीक है, और पावर में क्या हो जाएगी, फोर। तो हम लॉग हटाते हैं इसमें से, आपको मैंने फॉर्मूला बताया था अभी पहले। तो इसको लॉग हटाने के लिए क्या करेंगे, जो बेस में होगा वो जाएगा इसके सामने, और जो सामने होगा वो हो जाएगा इसके पावर में, ठीक है, इक्वल टू हो जाएगा फोर ए। तो हम क्या लिख सकते हैं अब इसे, टू की पावर फोर कितना होता है आपका, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, ये होता है आपका सिक्सटीन, ठीक है। फोर ए, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो ए की वैल्यू क्या आ गई आपकी यहाँ से निकल के, ए की वैल्यू आ गई आपकी फोर। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका आंसर। तो आपका क्लियर हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए स्क्रीन पे दिया है आपका लॉग बेस में y x into log base में जेड वाई और लॉग बेस में क्या आपका p z equal to one, तो पी का मान बताना आपको, ठीक है। तो एक मैंने फॉर्मूला बताया था आपको, जब भी कुछ दिया हो आपका लॉग ए बेस में बी दिया हो तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, इसे हम ये भी लिख सकते हैं आपका log a upon log b, ठीक है। तो इसे हम ये भी लिख सकते हैं log a upon log b, तो इसी फॉर्मूले से हम इन्हें लिख लेंगे, ठीक है। लॉग हम एक्स बेस में वाई को क्या लिख सकते हैं, हम लॉग क्या लिख सकते हैं, एक्स अपॉन लॉग वाई, ठीक है। और इंटू क्या हो जाएगा, लॉग आपका वाई हो जाएगा, अब बेस में क्या हो जाएगा आपका लॉग जेड, ठीक है, इस वाले को। अब इस वाले को क्या लिख लेंगे, मल्टीप्लाई लॉग आपका हो जाएगा जेड, जो बेस में दिया है उसे नीचे लिख लेंगे, ठीक है, अपॉन में। तो ये क्या हो जाएगा लॉग आपका p इक्वल टू वन, ठीक है। तो ये लॉग जेड से जेड कटा, वाई से वाई कट जाएगा, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका log x upon log y बचेगा, ठीक है, सॉल्व करके। तो हम यहाँ लिख लेते हैं, तो क्या बचेगा हमारा लॉग एक्स अपॉन क्या बचेगा आपका लॉग वाई बचेगा, ठीक है, इक्वल टू वन, ठीक है। ये सामने जाकर कैसा हो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो हम क्या लिख सकते हैं इसे, इसे हम लिख लेंगे आपका log x equal to log p, ठीक है। ये वाई नहीं होगा, सॉरी पी होगा यहाँ पे, ये पी था ना, तो इसे हम पी लिखेंगे, ठीक है। तो हमारा क्या बचेगा, ये लॉग पी बचा है, ये पी होगा यहाँ पे, ठीक है। तो हमने लिख लिया आपका क्या लिखा, अब लॉग से लॉग काट देंगे तो क्या हो जाएगा, पी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, एक्स आ जाएगी, ठीक है। तो ऑप्शन देखते हैं, अब पी की वैल्यू निकालनी थी हमें, तो पी की वैल्यू कितनी आ रही है, एक्स। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अब देखिए यहाँ भी वही दिया है आपको, सवाल उसी टाइप से दिया है, तो हम इसे क्या लिख लेंगे, देखिए लॉग बेस में क्या दिया है दो आपका थ्री, तो हम क्या लिख सकते हैं इसे लॉग थ्री अपॉन जो बेस में दिया है उसे नीचे लिख लेंगे अपॉन में टू मल्टीप्लाई, देखिए अब क्या लिखेंगे लॉग फोर बेस में क्या लिखेंगे इसे, यहाँ दिया है आपको थ्री, लॉग थ्री लिख लेंगे, ठीक है। और वैसे ही हम इसे क्या लिखेंगे, बेस में फोर है तो बेस में क्या लिख लेंगे लॉग फोर और ऊपर क्या है लॉग आपका फाइव, ठीक है। इंटू क्या लिखेंगे फिर लॉग सिक्स, बेस में कितना दिया है आपका फाइव, ठीक है, बेस में क्या हो जाएगा लॉग फाइव, अब दिया है आपका लॉग बेस में सिक्स और ऊपर सेवन, तो क्या लिख लेंगे हम लॉग आपका होगा ये seven upon six log six, ठीक है। अब बचा है बेस में सात है फिर आठ है, ठीक है, तो लॉग एट हो जाएगा ऊपर और बेस में कितना दिया है आपका, बेस में दिया है लॉग सेवन, ठीक है। तो अब देखिए लॉग सेवन से सेवन कट गया, लॉग सिक्स से सिक्स कट गया, ठीक है, क्योंकि सब ये मल्टीप्लाई में तो आपस में कट जाएंगे। लॉग सेवन से सेवन, फाइव से फाइव कटा, लॉग फोर से फोर, लॉग थ्री से थ्री, तो क्या बचा आपका लॉग एट और लॉग टू बच गया, ठीक है। तो ऊपर तो बचा आपका कितना लॉग एट और फिर बचा आपका लॉग टू, ठीक है। तो हम लॉग एट को क्या लिख सकते हैं आपका टू टू जा फोर, ठीक है, फोर टू जा एट, तो टू की पावर थ्री लिख सकते हैं, और ये क्या हो जाएगा आपका लॉग आपका टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा टू की पावर थ्री, तो पावर क्या आ जाएगी आगे आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका three into log two upon log आपका क्या हो जाएगा टू, ठीक है। लॉग टू से लॉग टू कट जाएगा, तो क्या बचा आपका, ये बचेगा ओनली थ्री। तो अब देखिए आपका ऑप्शन में थ्री आ रहा है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए अब इस क्वेश्चन में आपको क्या निकालना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़िए पहले क्या दिया है आपको। क्वेश्चन गिवन है log x plus log two y equal to log x plus two y किस तभी होगा जबकि, केवल तभी होगा जबकि x की वैल्यू इतनी, ठीक है, यानी कि x की वैल्यू फाइंड करनी है हमें। तो हम लॉग देखिए, जो हमें लॉग बेस सेम होगा, अगर लॉग x प्लस आपको क्या दिया है लॉग टू वाई दिया है, ठीक है, फिर इक्वल टू क्या दिया है आपको, इक्वल टू दिया है आपको देखिए log x plus two y, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, इसे हम कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि प्लस में है बेस सेम है, इसका बेस कुछ है भी नहीं तो एक मान लेते हैं। तो इसे हम देखिए क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं हम log x into two y, ठीक है, इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका log एक्स प्लस टू वाई, ठीक है। तो लॉग से लॉग काट लेंगे। अब देखते हैं हमें निकालनी है एक्स की वैल्यू, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये यहाँ से सॉल्व करके हो जाएगा two x y equal to हो जाएगा आपका एक्स प्लस टू वाई, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स एक्स वाले एक साथ लेने होंगे, तो एक्स मैं इधर ले जाऊँगा वाई वाले के साथ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका टू एक्स वाई माइनस आपका एक्स इक्वल टू हो जाएगा टू वाई, ठीक है। अब यहाँ से सॉल्व करेंगे, देखिए आगे, तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं इसे, यहाँ से देखिए हम इसे लिख सकते हैं x कॉमन लेंगे पहले तो हमें, क्योंकि x की वैल्यू निकालनी है, तो ये हो जाएगा आपका two y minus one equal to हो जाएगा आपका टू वाई, ठीक है। X की वैल्यू फाइंड करनी है तो ये जाएगा इसके नीचे आपका टू वाई अपॉन क्या हो जाएगा आपका टू वाई माइनस वन, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आ रही है टू वाई और टू वाई माइनस वन, ठीक है। तो अब देखिए आपको x की वैल्यू निकालना था तभी केवल संभव होगा जब आपका क्या होगा, x का मान क्या होगा two y upon two y minus one, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। तो अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया है आपका, इसमें दिया है देखिए आपका ए की पावर एक्स, सी की पावर माइनस टू एक्स, ठीक है। और क्या दिया है इक्वल टू बी की पावर थ्री एक्स, आपको प्लस वन, वैल्यू पूछिए एक्स की। तो अब क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चनों में हम ले लेंगे लॉग, ठीक है। तो हम दोनों तरफ क्या लेंगे log, taking log on both side, ठीक है। ए की पावर एक्स हो जाएगा ये माइनस आपका क्या हो जाएगा सी की पावर टू एक्स माइनस के, ठीक है। और फिर क्या हो जाएगा आपका इक्वल में हो जाएगा आपका बी लॉग बी की पावर हो जाएगा आपका थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। अब हम इसे अलग अलग कर लेंगे, ठीक है। अब अलग अलग कैसे लिख सकते हैं हम, ये मल्टीप्लाई में तो हम इसे प्लस में लिख सकते हैं, लॉग क्या लिख सकते हैं ए की पावर एक्स लिख सकते हैं, फिर हम क्या लिख सकते हैं प्लस लॉग आपका सी की पावर क्या लिख सकते हैं माइनस टू एक्स, ठीक है। फिर हम क्या लिख सकते हैं आपको, हम लिख सकते हैं आपका लॉग ये थ्री एक्स तो आपका आ जाएगा आगे, ठीक है। तो हम क्या लिख लेंगे यहाँ से, देखिए यहाँ से क्या कर लेंगे हम आपका थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका लॉग बी, ठीक। तो अब इनकी पावर भी क्या हो जाएगी आगे चले जाएगी, ठीक है। तो इसे हम पावर आगे ले आएंगे इन सबकी, तो ये क्या हो जाएगा आपका एक्स लॉग ए, ठीक है। बेस में इनके कुछ दिया नहीं है तो हम ई मान लो या कुछ भी मत मानो, तो ये आपका इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का, ठीक है। तो हम इसे कैसे लिख लेंगे आपका लॉग ए दिया था माइनस का, देखिए माइनस का टू एक्स है तो लिख लेंगे माइनस के टू एक्स लॉग ए आपका कितना हो जाएगा सी इक्वल टू हो गया थ्री एक्स की लॉग की गुणा करेंगे अंदर क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री एक्स लॉग आपका बी प्लस फिर हो जाएगा आपका लॉग बी, ठीक है। वन में गुणा करेंगे तो लॉग बी होगा खाली। अब देखिए एक्स वैल्यू वाली वैल्यू सब एक साथ आएंगे, तो थ्री एक्स को हम जब इधर ले आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है। साथ में साथ मैं इसमें से एक्स कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। तो एक्स कॉमन लिया, फिर क्या लिख लेंगे इसे लॉग ए माइनस फिर हो जाएगा आपका टू लॉग सी, ठीक है। फिर हो जाएगा ये इधर आएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, माइनस का थ्री एक्स कॉमन ले लिया इसमें से, ठीक है, बाहर, तो ये हो जाएगा आपका लॉग बी। अब इक्वल टू क्या हो गया आपका लॉग बी, ठीक है। तो अब देखिए आगे क्या होगा सॉल्व करके, हमें x की वैल्यू फाइंड करनी थी इसमें, तो x रखेंगे आपका यहाँ और ये जाएगा इसके नीचे बटे में, ठीक है। तो ऊपर आ जाएगा आपका लॉग बी अपॉन आ जाएगा आपका देखिए log a minus log b, ठीक है, सॉरी लॉग सी, और माइनस क्या हो जाएगा थ्री लॉग बी, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आ गई आपके यहाँ से सॉल्व करके, log b upon log a minus two log c minus three log b। तो अब ऑप्शन में देखते हैं कि ये दिया है कि नहीं दिया है, ठीक है। तो क्या आ रहा है आपका लॉग बी आ रहा है ऊपर, ठीक है। तो लॉग बी इसमें दिया हुआ है, फिर आपका क्या आ रहा है नीचे आ रहा है आपका log a minus log two log c, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर चेक करने के बाद, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। तो I hope आपका क्लियर हुआ होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब इसका मान बताना है आपको। देखिए स्क्रीन पे क्या लिखा है आपका, लॉग बेस में फिफ्टीन लिखा है, ठीक है, और फिर लिखा आपका दो सौ पच्चीस की पावर दो सौ पच्चीस। तो हम इसे सॉल्व करके क्या लिख लेंगे, इस वैल्यू का हम ये भी तो लिख सकते हैं दो सौ पच्चीस आपका क्या लिख लेंगे हम, आगे लिख लेंगे। फिर लॉग क्या लिख लेंगे हम, बेस में फिफ्टीन, पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है आपका दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो फिर हम इसे ऐसे भी तो सॉल्व करके लिख सकते हैं, दो सौ पच्चीस मल्टीप्लाई टू, टू फिर से आगे जाएगा, ठीक है। फिर इसे लिख लेंगे हम लॉग फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन। तो मैंने बताया था आपको बेस और ऊपर सेम हो तो क्या हो जाएगा, इसका मान क्या होता है वन, ये आपका हो जाएगा दो सौ पच्चीस इंटू टू, तो ये हो जाएगा आपका हो जाएगा चार सौ पचास, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में से लिए गए हैं जो आपके एंट्रेंस में आ चुके हैं, ठीक है। तो इसे सॉल्व करते हैं। आप देखिए लॉग में दिया है आपका बेस में वन आपका, फिर लॉग बेस में थ्री, फिर log base four x equal to one दिया है। तो एक्स का मान फाइंड करना है हमें, तो आप कैसे निकालेंगे इसमें से, देखिए अब मैंने आपको फॉर्मूला बताया था एक, अगर आपका लॉग क्या दिया हो, बेस में ए दिया हो, m इक्वल टू एन, जब लॉग हटाएंगे तो क्या करेंगे, ये जो नीचे आता है, ठीक है, बेस में होगा, इसे इधर ले आएंगे साइड में, उसकी पावर क्या हो जाएगी एन, ये इसकी पावर हो जाएगी इक्वल टू एम, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट लगाएंगे आपका यहाँ, ठीक है। तो अब देखिए इसमें दिया है आपका लॉग वन और यहाँ बेस में क्या दिया है आपका वन और यहाँ दिया है वन। तो हम यहाँ से पहले लॉग हटाते हैं, तो हम लॉग हटाएंगे तो क्या करेंगे, यहाँ यहाँ आ जाएगा आपका, ये तो सेम लिखा रह जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, लॉग बेस में थ्री और आपका आएगा लॉग बेस फोर एक्स, ठीक है, ये इसके ये है। तो ये यहाँ क्या, ये जो बेस में दिया था यहाँ जाएगा आपके ये सामने, और इसकी पावर क्या हो जाएगी, जो यहाँ लिखा होगा वन, ठीक है। फिर इसे सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा, लॉग हटाएंगे तो हम क्या करेंगे, लॉग आपका फोर हो जाएगा, फिर हो जाएगा एक्स, ठीक है, ये तो ऐसे ही रहेगा सेम। फिर जो ये होगा आपका इसके बेस में तीन है, वो क्या आएगा आपका यहाँ पे आएगा, ठीक है, उसकी पावर जो यहाँ पे लिखा होगा वन लिखा है, ठीक है, वन की पावर वन होती है तो ये इसकी पावर हो जाएगी वन। फिर क्या करेंगे, फिर हम लॉग हटाएंगे तो क्या करेंगे, एक्स को सेम ऐसी रहने देंगे, जो इसके बेस में है उसे ले आएंगे आपका सामने, और जो सामने वैल्यू लिखी होगी उसे हम पावर में ले आएंगे थ्री, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका फोर की पावर थ्री आ जाएगा, तो इसका मान होता है आपका सिक्सटी फोर, ठीक है, चार चौको सोलह, सोलह चौको चौंसठ। तो ऑप्शन डी दिख रहा होगा आपको, तो आई होप क्लियर हुआ होगा। तो एक बार और बताता हूँ मैं आपको ये कैसे सॉल्व हुआ। देखिए यहाँ लिखा है लॉग बेस में वन, ठीक है, जब हम लॉग हटाएंगे तो उसकी जो बेस में होती है वो सामने चले आती है, ठीक है, वो मान आपका सामने जाएगा, और जो सामने वैल्यू ये वन है तो ये इसकी पावर हो जाएगी। तो हमने यही करा, इसकी पावर, फिर जो ये सेम जितना शेष बचा है उसे ऐसे ही रहने दिया, ठीक है। फिर यहाँ से लॉग हटाया, देखिए बेस में तीन दिया है तो यहाँ सामने तीन जाएगी, पावर क्या होगी इसकी, जो यहाँ सामने बचा था वन बचा था तो पावर वन हो गई, ठीक है, लॉग हटा दिया, फिर आपका ये बच गया सेम, ठीक है। जब ये बचा तो इसे सॉल्व करेंगे हम, देखिए तो इस वाले को सॉल्व करेंगे। अब यहाँ से क्या रहेगा, खाली एक्स बचेगा आपका, जो बेस में आपकी फोर है वो जाएगा आपका सामने, और जो सामने वैल्यू होगी वो उसकी पावर में आ जाएगी, ठीक है। तो फोर की पावर थ्री, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके सिक्सटी फोर। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। तो अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी, इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड इस वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye guys.